Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्या आज के टाइम में हमें ethereum में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर gold में, और ये चीज़ हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं आज ethereum के साथ साथ हम gold के बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं थोड़ा ये भी जानेंगे, क्योंकि बहुत सारे, क्योंकि पुराने अगर आप देखेंगे काफ़ी टाइम से बहुत सारे लोग बिलीव करते हैं gold के अंदर और gold के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, gold को लेके ले भी लेते हैं। तो यहाँ पे किस में इन्वेस्टमेंट करना आज के टाइम में ठीक रहेगा? अगर आप अपने वेल्थ क्रिएट करना चाहते हो तो क्या आपको ethereum अच्छा रिटर्न दे सकता है आने वाले कुछ सालों में या gold आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है? तो आज यही जानेंगे। सबसे पहले अगर आप gold के प्राइस की बात करें, फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के समथिंग जो है टेन ग्राम आपको gold मिलता है। और अगर आप ethereum के प्राइस की बात करेंगे, अभी मार्केट डाउन है और ethereum काफ़ी अच्छा डिप के अंदर आया तो दो लाख रुपए के समथिंग ethereum के प्राइस चल रहे हैं मतलब। और अगर आप दो लाख रुपए का gold भी लेते हैं, मतलब टू लाख रुपीस का अगर gold लेंगे तो फोर्टी ग्राम आपको gold मिलेगा। और इस 40 ग्राम gold को आप पाँच साल रख लीजिए, दस साल रख लीजिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको ज़्यादा कोई फ्लक्चुएशंस देखने को नहीं मिल रहे हैं। कभी gold के प्राइस इंक्रीज होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट देखने को मिल सकता है gold के अंदर। लेकिन अगर आप अपने वेल्थ को बढ़ाना चाहते हैं अगले कुछ सालों के अंदर, तो gold के अंदर इन्वेस्टमेंट मुझे नहीं लगता आज के टाइम में ठीक है, क्योंकि आज का टाइम एक डिजिटल टाइम है, आने वाला टाइम cryptocurrency का टाइम है। तो cryptocurrency में बिटकॉइन अभी हाथ से निकल चुका है, अभी काफी डिप के अंदर है पूरा मार्केट, तब भी बिटकॉइन अभी हाथ से बाहर है। अगर आप देखेंगे रेंज से बाहर है, क्योंकि 27 लाख रुपीस का एक बिटकॉइन है और ethereum नेक्स्ट बिटकॉइन बनने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है, हम पहले भी बात कर चुके हैं। और एक ethereum आपके पास होना ही चाहिए, तो आप ethereum में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा, और gold के बजाय Ethereum is the best option. और ethereum आपको काफी अच्छे रिटर्न दिखा सकता है आने वाले दो तीन साल में भी काफी अच्छे नंबर आप ethereum से देख सकते हो, ठीक है। 2025 तक भी ethereum काफी अच्छे नंबर दिखा सकता है। और अगर आप इसको 2030 तक आप एक ethereum आज लेके रख दोगे तो 2030 तक ये भी हो सकता है कि एक, एक ethereum की वैल्यू करोड़ में भी पहुंच जाए, बिल्कुल पहुंच सकती है। जब बिटकॉइन करोड़ों का हो जाएगा तो ethereum पीछे पीछे जाएगा और ethereum भी ethereum की वैल्यू भी करोड़ों में हो जाएगी। लेकिन उसके लिए काफ़ी लंबा वेट आपको करना पड़ सकता है, सात आठ साल का वेट करना पड़ सकता है। उससे पहले भी चीज़ें हो सकती हैं, पाँच साल में भी हो सकती हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि एक दिन में ये सब चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन आज के टाइम में gold से बेटर है एक ethereum लेके रख लेना, और ethereum एक नेक्स्ट बिटकॉइन आप समझ सकते हो। अभी आप देख रहे हो बिटकॉइन की वैल्यू थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर पे चल रही है, मतलब ट्वेंटी सिक्स सेवन लाख के करीब चल रहा है। और ethereum के जो प्राइस हैं वो काफ़ी अच्छे डिप के अंदर हैं, दो लाख रुपए पे चल रहे हैं और काफ़ी अच्छा लेवल ethereum का चल रहा है। तो जितना आप डिप में लेंगे उतना आपको बेनिफिट होगा। और यही कुछ चीज़ें थी कि gold में इन्वेस्टमेंट इन्वेस्ट करें या ethereum में इन्वेस्ट करें, किसमें करना सही रहेगा अगले कुछ सालों के लिए अगर लॉन्ग टर्म, क्योंकि gold में जो इन्वेस्टमेंट करते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए करते हैं और उससे कोई रिटर्न ज़्यादा नहीं मिलता है। gold ने पिछले पाँच साल में भी ज़्यादा रिटर्न्स नहीं दिए हैं अगर आप gold का चार्ट देखोगे। और बिटकॉइन का तो आपको पता ही है, बिटकॉइन ethereum ये सब चीज़ों की कहाँ ही क्या ही चार्ट दिखाए हैं और पाँच साल में कहाँ ही चीज़ें पहुंच गई हैं। अगर किसी ने पाँच साल पहले भी gold लिया होता तो आज ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़े होते, वही प्राइस होते। और पाँच साल पहले किसी ने बिटकॉइन ethereum लिए होते तो आज कहीं ज़्यादा वैल्यू होती, ठीक है। तो पाँच साल पीछे का भी आप देख सकते हो और पाँच साल आगे का भी आप फ्यूचर खुद खुद समझ सकते हो अगर आप crypto में हो तो। crypto में ethereum में इन्वेस्ट करें या gold में, तो सबसे बढ़िया ऑप्शन इस टाइम पे अगर आप अच्छी लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव देख रहे हैं तो ethereum एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। बाकी आप रिसर्च करें पहले इन्वेस्ट करने से पहले जिसमें आप करना चाहते हैं, आपकी रिसर्च बेहद ज़रूरी है। तो ये कुछ चीज़ें थी कि gold में इन्वेस्ट करें या ethereum में। I hope इस वीडियो में आप समझ गए होंगे। तो आगे जो भी अपडेट रहेगा crypto को लेके या कुछ और आपके लिए टिप रहेगी तो हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस जरूर कर लेना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो।